अपने शहर की लेटिस खमरों के लिए नियूज को सब्स्ट्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं सवाल पूछने की भी जरूरत नहीं थी क्योंकि अगर आदिवासियों की बात होती है तो मैं दो मिनट में शामिल हो जाता हूँ आज हम आपकी आपके नाच गाने को देखेंगे सुनेंगे और आपकी जो हिस्ट्री है आपका जो इतिहास है उसके बारे में हमें थुड़ा सा समझने को मिलेगा मगर मैं यह नहीं चाहता हूँ कि सिर्फ आज हम आपकी आवास सुने आपके नाच को देखें मैं चाहता हूँ कि 36 गर्ड़ की सर्दार में 36 गर्ड़ को चलाने में आपकी आवास सुनाई दे और आपके जो विचार हैं वो शामिल किये जाएं दूर दूर से आदिवास सी भाई भेन आए हैं यूगैंडा से हिंदुस्तान के अलग अलग प्रदेशों से बाकी देशों से आए हैं और यह बहुत अच्छा कदम है पहला कदम है मगर बहुत अच्छा कदम है और इसे हमें और तेजी से और मस्बूती से आगे ले जाना है आदिवासियों के सामने देश में बहुत फमस्या हैं खुशी से मैं कहता हूं कि 36 गड़ में आदिवासियों की आवास सरकार में सुनाई दे रही है तंदू पत्ते की बात हो आपको जमीर वापिस देने की बात हो मैल्यूटिशन पर एक्शन देने की बात हो 26 गड़ के सरकार आपके साथ मिलकर काम कर रही है और चीफ मिनिस्टर ने कहा जो पहले यहां हिंसा हुआ करती थी उसमें कमी आई कमी क्यों आई क्यूंकि यह सरकार लोगों की आवाज सुनती है और विधान सभाह में विधान सभाह में सबकी आवाज, एक वियक्ति की आवाज नहीं, सबकी आवाज सुनाई देती हैं, देश की आदर आप जानते हैं, बाकी प्रेदेशों में क्या होना है, आप सब को मालुम है, किसानों की समस्या आतम हत्या अर्थ विबस्ता की हालत बेरोजगारी यह आप जानते हो दोहराने की ज़रूरत नहीं मगर मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ बिना सब को लिए हर धारी को हर जाप्त को आदिवासी दले पिछणों को लेकर ले बिना हिंदुस्तान के अर्थ विवस्तान नहीं चलाई जह सकती है सिर्फ बात आप जो करना चाहते हों करो मगर जब तक आप इस देश को दोड़ोगे नहीं जब तक इस देश के सब लोगों की आवास विधान सबाओं में लोग सबाओं में नहीं सुनाई देगी तब तक ना बेरोजगारी के बारे में कुछ किया जा सकता है ना अर्थ विवस्ता के बारे में किया जा सकता है कितना भी तमाप लगा हमारा कहना है और हर बाशन में कहता हूँ अर्दिवे वस्ता को किसान, मजदूर, गरीब व्यक्ति चलाते हैं अगर आप पूरा पूरा पैसा 10-15 लोगों के हवाले कर दो नोट बंदी करो गलब GST लागों करोगे तो हिंदुस्तान में रोजगार पैदा हो ही नहीं सकता हिंदुस्तान के अधरवस्ता चली ही नहीं सकता और मुझे काफी खुशी है कि 36 गड़ में चाहे वो आदिवासियों की बात हो किसानों की बात हो युवाओं की बात हो मताओं बेहनों की बात हो सब को हम एक साथ लेकर, मिलकर इस प्रदेश को आगे ले जा रहे हैं, अब फरक ठिकता है, हिंसा कम हुई, अब फरक ठिकता है, तो पता लगता है, दो मिनट में पता लग जाता है, और तोड़ने से कुछ नहीं बनाया जा सकता है, भाई को भाई से लड़ा कर देश का फाइदा नहीं हो सकता है, कभी नहीं होगा, और यह जो महुत सब है, यह उसी सोच पर बनाया गया है, अलग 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 आदिवासी है, सब लोगों को यहां जगे मिलेगी, सब लोगों को नाचने का मौका मिलेगा, गाने का मौका मिलेगा, अपनी जो हिस्ट्री है अपना जो कल्चर है उसको दिखाने का मौता मिलेगा और अनेक्ता में से इसी फेस्टिवल में आपको एक्ता दिखाई दिए आपको दिखेगा कि अनेक्ता से ही एक्ता बनती है अलग अलग लोगों को आदिवासियों को उनके कर्चर को देखकर समझ कर उनकी अवास को सुनकर ही एक्ता बनती है और यही हमारा लक्ष है कि 36 बढ़ में सब लोग मिलकर एक साथ आगे बढ़ें मैं आप सब का दिल से धन्यवाद करता हूँ कि आपने मुझे यहां बुलाया और इतने प्यार से आपने मेरी बात सुना बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जहे